हेलो दोस्तों, जय माता दी, राधे राधे। कैसे हैं आप सब फ्रेंड्स? आज इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं सावन के महीने में कितने व्रत करें, कैसे करें, व्रत कैसे शुरू करें, व्रत का पारण कैसे करते हैं, पूजा कैसे करते हैं, इसमें पूजा सामग्री में क्या-क्या सामान चाहिए होता है हमें, और हमें अगर कोई व्रत नया चालू करना है, मतलब सोमवार के व्रत अगर चालू करने हैं तो कर सकते हैं इस महीने से। तो फ्रेंड्स 22 जुलाई से सावन शुरू हो जाएंगे और सावन के महीने में कांवरिया, शिव पुराण के अनुसार सावन का महीना बेहद खास माना जाता है, क्योंकि इस माह में भगवान शिव के सभी भक्त कांवर के रूप में इस महीने को मनाते हैं, मतलब सावन के महीने को मनाते हैं। और सावन जो है ना 22 जुलाई से शुरू होने वाले हैं और इसका समापन जो होगा वो 19 अगस्त को होगा, रक्षाबंधन के दिन होगा। इस बार सावन का महीना उनतीस दिन रहेगा, उनतीस दिनों का है। और फ्रेंड्स जिसमें कि हमें सावन के पाँच सोमवार मिल रहे हैं, मतलब इस बार सावन में पाँच सोमवार पड़ेंगे सावन के। तो हम पाँच सोमवार करें या फिर चार करें या फिर दो करें, ठीक है, आगे हम आपको बताने वाले हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, सबसे पहली बात, अगर आप सावन के व्रत रखना चाहते हैं तो अगर आप सोमवार सोमवार रखना चाहते हैं तो सोमवार ही रखिए, मतलब कि पहले सोमवार, मतलब 22 तारीख को पहला सोमवार है, आप पहले सोमवार को व्रत शुरू कर सकते हैं। मतलब अगर आपको चार व्रत करने हैं जोड़े से, दो दो जोड़े से करने हैं तो आप कर सकते हैं। देखिए आप पांच व्रत भी कर सकते हैं पूरे, ऐसा नहीं है कि आपको जोड़े से ही करने हो। अगर चार व्रत पड़ते हैं तो आपको तीन नहीं करने, एक नहीं करना, दो करने हैं या फिर चार करने होते हैं, ठीक है। और आप अगर दो करना चाहते हैं तो आप एक व्रत पहला कर लीजिए, फिर एक लास्ट वाला व्रत कर लीजिए, या फिर आप बीच के दो व्रत कर सकते हैं। वैसे पहले व्रत से ही उठाएं तो ज़्यादा अच्छा है। अगर आप पाँचों व्रत कर रहे हैं तो पाँचों कर सकते हैं। देखिए वैसे इसमें जिस दिन सावन का महीना लग जाता है ना, बहुत सारे भक्तजन तो उसी दिन से व्रत शुरू कर देते हैं और पूरा महीना व्रत रखते हैं, मतलब एक भी दिन का गैप नहीं करते, पूरे एक महीने तक व्रत रखते हैं। जितने भी दिन का सावन होता है ना, चाहे वो तीस दिन के हों या फिर उनतीस दिन के हों, अट्ठाईस दिन के हों, उतने दिन जो है ना डेली नियम नियमित रूप से व्रत करते हैं। मतलब सुबह अपना नहा धो के पूजा वगैरह करते हैं, दिन में अपना जैसे कि फ्रूट्स वगैरह ले लेते हैं और शाम को अपना पूजा वगैरह करने के बाद अपना भोजन ले लेते हैं, सा, सादा भोजन, मतलब कि जैसे कि बिना लहसुन प्याज का सादा भोजन में आप जो है ना जो घर में बनाएं वो खा सकते हैं, जैसे कि रोटी, दही, पराठे, सब्जी आलू की। अगर मीठे से उठा रहे हैं व्रत आप तो आप दही से खाएं या फिर मीठे से, मतलब मीठे दही से खाएं, आप पराठे वगैरह बना के खा सकते हैं इसमें। और अगर आप नमकीन से उठा रहे हैं तो आलू वगैरह की सब्जी बनाएं, लेकिन बिना लहसुन प्याज की। इस तरीके से आप शाम को अपने व्रत का पारण कर सकते हैं। और अगर आप आ, मतलब सोमवार सोमवार कर रहे हैं तो भी ऐसे इस तरीके से कर सकते हैं। लेकिन आ, बहुत सारे भक्तजन पूछते हैं कि हम दिन में क्या कुछ ले सकते हैं या नहीं। देखिए इसमें आप ना आप फ्रूट्स वगैरह ले सकते हैं, जैसे केले, सेब, जो भी आपके पास फ्रूट्स हों वो आप दिन में ले सकते हैं। पूजा करने के बाद भगवान शिव का जल अभिषेक करने के बाद, उनकी विधि पूर्वक पूजा करने के बाद, अगर घर में कर रहे हैं तो घर में पूजा करिए। अगर आपके आसपास शिव मंदिर है तो वहाँ जाके अच्छे से विधि पूर्वक पूजा करके अपने घर में आके उसके बाद अपना चाय वगैरह आप ले सकते हैं। इसमें ये नहीं है कि आप बिल्कुल दिन में आपको कुछ नहीं खाना, सीधा रात को ही व्रत का पारण करना है, ऐसा नहीं है। दिन में आप फ्रूट्स वगैरह ले सकते हैं एक टाइम, ठीक है। और शाम को आप जैसे मैंने बताया कि आप जो भी अपना भोजन में बना रहे हैं, लेकिन भोजन एकदम सादा होना चाहिए, सात्विक, लहसुन प्याज उसमें नहीं होना चाहिए। सभी को पता होता है व्रत के भोजन में हम जो है ना जब व्रत करते हैं तो उसमें लहसुन प्याज वगैरह कुछ कोई चीज़ ऐसी नहीं डलती है। तो आप इस तरीके से व्रत का पारण शाम को कर सकते हैं। तो देखिए पूरे महीने के कर रहे हैं तो वो भी कर सकते हैं आप। डेली व्रत करिए, सुबह अपने शाम को भोजन कर लीजिए। और अगर आप सोमवार सोमवार कर रहे हैं तो वो भी कर सकते हैं। देखिए एक कमेंट मेरे पास आया था, क्या हम इस सोमवार से, मतलब कि इस सावन से सोमवार के व्रत उठा सकते हैं? जी बिल्कुल उठा सकते हैं, इसमें तो अगर आप इस सावन में सोमवार के व्रत उठाने की सोच रहे हैं तो बिल्कुल उठा सकते हैं सोमवार के व्रत। आप सोमवार के व्रत ही सावन से शुरू कर सकते हैं। फ्रेंड्स देखिए, अगर आप घर में पूजा कर रहे हैं तो आप डेली जो, अगर आपके आसपास कोई शिव मंदिर नहीं है तो आप घर में मिट्टी के शिवलिंग बना के डेली में पूजा कर सकते हैं। उनका जलाभिषेक करिए, पूजा पाठ करिए, उसके बाद अपना जो है ना दिन भर जैसे मैंने बताया वैसे करना है। और अगर मान लीजिए आप सोमवार सोमवार पूजा कर रहे हैं तो आप सोमवार सोमवार भी मिट्टी के शिवलिंग बना के, अगर आपके पास कोई शिवलिंग घर में नहीं है, देखिए घर में बहुत कम लोग ऐसे होते हैं जो शिवलिंग रखते हैं, क्योंकि शिवलिंग की जो सेवा होती है ना वो नियमित रूप से होती है और उनके कुछ नियम होते हैं। शिवलिंग घर में रखने के बहुत सारे नियम होते हैं, तो बहुत सारे लोग जो है ना शिवलिंग घर में नहीं रखते। तो अगर आपने घर में शिवलिंग नहीं रखे हुए तो आप जो है ना मिट्टी के शिवलिंग बना के भी उनकी पूजा कर सकते हैं, ठीक है। हर सोमवार को मिट्टी का शिवलिंग बनाइए, पूजा करिए, फिर वहीं पे किसी गमले में उनका अभिषेक मतलब कि विसर्जन भी कर सकते हैं। विसर्जन हमको पूजा करने के कम से कम 20 से 25 मिनट बाद करना होता है, तुरंत नहीं करना होता। तो आप अपने घर के किसी भी गमले में कर सकते हैं विसर्जन, तुलसी जी को छोड़ के। फ्रेंड्स, शास्त्रों के अनुसार सावन का महीना भगवान शिव को अति प्रिय है। सावन के महीने में हर दिन और, और विशेष रूप से savan Somwar के दिन भगवान शिव की पूजा उपासना करने से जीवन में हर तरह की सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है। सावन के महीने में शिव आराधना करने पर भक्तों की सभी तरह की मनोकामनाओं को भगवान शिव जल्दी ही पूरा करते हैं और माता पार्वती और भगवान शिव की कृपा हम पे सदा बनी रहती है। फ्रेंड्स, इसके बाद आने वाली है सावन के पूरे महीने में हम पूजा कैसे करें और उद्यापन कैसे करते हैं सावन के सोमवार के व्रत का। तो आज की वीडियो में इतना ही। मैं मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में ऐसी अच्छी सी एक और वीडियो के साथ। जब तक के लिए जय माता दी, राधे राधे।